चल चत्रभ्यान की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आईकॉन को दबाएं और मेरा मानना है कि अब वो सामाजिक तोर पर एक गर्टबंधन बन चुका है जो भाईचारे का मेसेज है कि ऐसा ना हो आपसी लडाई में भाजबा जीत जाए हम अभी शामली जिले के कांदला कजबा में हैं नगर निकाए चुनाफ चल रहे हैं आज एक बहुत महत्वपूर्ण जनसभा हुई थी जिसमें सपा के शामली अध्यक्ष इक्रा हसन और सुधीर पवार जी दोनों आए हैं बहुत बड़ी संख्या यहां पर लोग उस मीटिंग के लिए आए थे अभी हम बात करेंगे सुधीर पवार साब से और पिर इक्रा से सुधीर जी सीसी है में बहुत बहुत स्वागत धन्यवाद जी आपका सुधीर जी क्यों आप यहां पर नजमुल साब आपके उमीदवार है क्यों आपको जरूरी लगा यहां पर उनके समर्थन में आने के लिए समाजवादी पार्टी इस जन्पद में एक अलग तरीके की राजनिती की सुरुवात कर चुकी है नजमुल जी यहां के पड़े लिखे पुराने परिवार से हैं जिन्होंने कांदला और आसपास के छेत्र में हमेशा एक सामपरदाइक सद्वाव की राजनिती की है हम लोग ने काफी सर्वे किया काफी लोग उसे बातचीत की उसके बाद यह निकल काया कि यह दी यहां पर यह पर परत्यासी होते हैं उम्मिदवार होते हैं नगरपाली का कि अद्यक्स के लिए तो ना तो वो खाली उनकी इमानदारी और उनकी जो करमटता है वो इस कस्वे का फायदा करेगी बलकि जो उनका जहनियत है जो उनका सोच है वो यहां पर सामपरदाइक सद्वाव को आगे बढ़ाएगी जिसके लिए लोग दल और समाजवादी प है लेकिन कि यहां पर आप भी जनते हैं मुझसे भैटरी जानते है कि AAP केराना से है एक राजी और किस तरह से बार-बार केराना को बद्रेम करने की कोशच की जाती है मुसले मे अकसर एथा है यहां पर इसलिए किस तरीके से संपरदाइक जो एक किसम की राजनीत हम देख रहे हैं उसको कैसे यहां पर रोका जा सकता है और कैसे वापस मुद्दो की राजनीती हम लोगों के बीच में ला सकते हैं अभी योगी जी यहां पर आए थे तो फिर से उन्होंने यही सामप्रदायकता फैलाने की बात करी लेकिन एक हद तक जो हमारा लोगदल और समाजवादी का गटबंधन रहा है वो काम्याब रहा 2022 में और मेरा मानना है कि अब वो सामाजिक तोर पर एक गटबंधन बन चुका है जो भाईचारे का मेसेज है तो काफी सुधार आया है और हम लोग लगातार यही कोशिश कर रहे है कि वो बरकरार है अब यहां पर जो हमारे प्रतियाशी हैं यहां पर कुछ उस तरीके का उन से तालमेल बन नहीं पाया तो यहां पर पार्टी का निरने रहा हमारे अलग प्रतियाशी हैं लोग दल के अलग हैं लेकिन हम गटबंधन विचारधारा से दूर नहीं हैं हाला कि हमारे जो प्रतियाशी हैं बहुत मजबूत स्थिती में हैं और सीधी लडाई भाजपा से हैं तो उनको मजबूती देने के लिए यहां पर मुख्यमंत्री जी खुद आ गए, तो इसलिए हम सब को अपने आपसी मतवेद भूल कर, बहतरी की और, जैसा आप कहे रहे हैं, मुद्दो की तरफ और जो कांदला की बहतराई के लिए काम कर सके, एक यहां पर ऐसा माहौल बना स सके, जिनके सबसे बड़ी बात है कि जिनके यहां पर सब लोग आ सके, लगातार बहुत टाइम से महनत कर रहे हैं हमारे प्रत्याशी और यहां पर कोई भेदभाव नहीं है, सभी लोगों का आना जाना है, सभी का सम्मान है, और शीक्षा के फील्ड में भी काफी इनके प् हम लोग क्योंकि अपनी पार्टी के तरफ से यहां पर आए हैं, सिर्फ इसलिए कि ऐसा ना हो आपसी लड़ाई में भाजपा जीत जाए, तो वही बात है कि वोट ना हमारे बिखरें और यही संदेश देने के लिए लोगों के पीछुनाव है, आप लोगों के लिए जो उ लेकिन वो चुनाव के नतीजे नहीं आपाए थे, तब से लेकर अब तक क्या कोई आप उसमें बदलाव देख रहे हैं और क्यूं देख रहे हैं? हमारी सरकार नारने का लोगों में गुस्सा है, और उनके पास अलग-अलग वज़े हैं गुस्से की, एक तो यह एक उन्होंने वोट दिया, इमानदारी से वोट दिया, उसके बाद भी भाजबा पता नहीं ऐसी कौन सी करामात करती है, कि लोगों की वोट रिजल्ट में न वो गुस्सा है, उस गुस्से का जो नगरपाली का चुनाव है, यह सहरी वर्ग का चुनाव होता है, ज्यादे तर सहरी वर्ग है यहां पर, भाजबा की एक मजबूरी है कि उनके पास सब स्थानिय नेतर तो खतम हो चुका, लोगी जी कहाना यही है कि नगरपाली का कुछ इस इस बात का हम लोगों को फाइदा में लगा क्योंकि हमारा इस्थानिय नेत्रत जो नज्बुलहसन है हमारे परतियाशी वह बाजबा को कडी टक कर दे रहा है बलकि जो सीर्ज नेत्रत है उसके साथ में जहां तक बदलाव की बात है तो मुझे मालूम है मैं उस समय योजिनायोग में सदेश था इन कस्बों को जो पश्ची मुत्तरबर्देश के कस्बें हैं स्पेसली कहराना कानला रामपूर धानववन जितना नगरपालिकार ने पैसा उतना पैसा उन लोगों को दिया गया और उस बजट से यहां कुछ ने कुछ काम भी हुआ लेकिन जो हमारी उम्मीद थी उससे थोड़ा सा कम है इससे में अम राज्य सरकार में नहीं है तो हमारी जो प्लांस है हमारी जो आगे की कारिया योजन है और नगरपालिका के चेर सहयोगी जो इस बार हमारे साथ चुनाओं में है वो आजाज समाज पारिटी वो भी हम लोगों के साथ सहयोगी है इस जिले में हम दो सीट पो लोग लड़ रहे तो हम लोग कोशिश कर रहे कि जो बाजबा का जो एक यूफोरिया था विदान सभा चुनाओं का उससे नगर तर्ता में चला गया तो मेरा यह दावा है कि पस्ची मुत्तर बर्देश में बाजबा को जितनी उनकी इस समय बेचारगी है और जितना उनमें उतावलापन है वो सायद मुख्यमंत्री जी भी यहां तक आए है योगी जी उसका क्या कारण लग लगा तो यह कि सायद जो क्या का है जो ही सब्सक्राइब कर सकती है इससमें काम आईगी और यह कोई सरकार पूरा नहीं कर सकती तो एक बी वाधा पूरा नहीं कि कोई चाहे नगरपाली का वाइदा हो, सोलिड वेस्ट मैनेजमेंट हो, सीवर लाइन हो, कोई परदूजन की बात हो, कुछ हो कहीं, उनका ठहरता ही नहीं कि जी बात हो. मेरा आखरी सवाल है, क्योंकि आपने अभी बात करी, सीवर लाइन्स की, वेस्ट मैनेजमेंट की, कस्बे यहां बढ़ते जा रहे हैं, और जिस तरह की प्लैनिंग उसके लिए जरूरी है, वो दिखनी रही है, किसी भी कस्बे में, मतलब लगबग पूरे उत्तर प्रदेश क की हाला था, किन मुक्छे, क्योंकि नजमल साफ का मैंने पहले इंटरव्यू लिया थे, लगबग इनी मुद्धों यहां बात करी, लेकिन कांदला में भी और कांदला के बाहर पर भी किन मुख्य मुद्दों पर आप लोग उतर क्या मुख्य मुद्दे लोगों के पास लेकर जा रहे हैं। इक्रा जी फिर आप भी जैसा आपने बताया कि लगातार जो हमारी लिमिट है कस्बे की वो बढ़ती जा रही है। अब भी कहराना हमारा जो कस्बा है उसमें ग गाओं पूरा का पूरा ले लिया गया अंदर तो गाओं के विकास में और शेहर के विकास में काफी फर्क होता है। तो पहले तो यही सबसे पहली कोशिश रहेगी जो हमारी बहार की कॉलनीज हैं। उन में जितना जादा से जादा विकास हम कर सकें। वहां पर इंटर स्कूल में बाहर जाना पड़ता है। तो ऐसा हो कि शेहर के चारो तरफ हम दो चार स्कूल जितने भी हो सकें। उतने बनवाने का काम करें। वेस्ट मैनेजमेंट का काम हो। लगातार सफाईया होती रहें। तो यही सारे विकास के मुद्दे जो शेहरी रूप से होते हैं मेन मुद्दे तो यही है। चुनाव में ताकि एक सशक्ती करण की तरफ हम क्या कर सकते हैं। महिलाओ का सबसे पहले तो यही जो एक तरीके से दोहरा वियवार है कि प्रोक्सी रूप से सिरफ महिलाओ का इस्तमाल होता है। तो इसमें पहले सबसे पहले हमें जागरुकता फैलाने की जरूरत है कि वो अपनी ताकत को समझें। और क्यूंकि 50% वोट की हिस्सेदार हम लोग हैं तो हमारे साथ जो यह दोहरा वियवार होता है। इससे उपर उठने की हम सबको जरूरत है। और महिलाओ के मसले जादातर सबसे पहले विकास से ही रिलेटेड रहते हैं। तो पहले उनका पढ़ाई के लिए सबसे जादा मैं कहना चाहूंगी कि जब तक हम उन्हें जागरूप पढ़ाई के रूप से नहीं करेंगे। तो कही ना कहीं स्कूल में जो बड़ी उमर की लड़कियां होती हैं, जो हाई स्कूल एंटर में होती हैं। तो उनको को एड स्कूल में नहीं भेज सकते हैं। तो उनके लिए अलग से अगर ओनली गर्ल्स स्कूल की प्रोविजन हो जाए, कस्बों में खास तोर पर तो उससे बहतराई रहेगी। पढ़ाई में जब आगे निकलेंगे। और कई न कई हम कोशिश कर सकते हैं इस तरह कि उनको आगे अडमिशन दिलाने के लिए अगर हमारे जो प्रतिनीदी हैं वो खुद से इस चीज का स्टार्ट करें। कि उनके अडमिशन फॉर्म भरवाना बहार की उनिवर्सिटीज में अगर यहां नहीं हो सकता जो बड़े लिखे लोग हैं वो बहार तक पहुँच पाएं तो में तो पढ़ाई का ही मुद्दा रहे हैं। आप अगर एक बार सुधीर साब जो इकराने कई सर्मिद होता है आपके साब से किन मुद्दों पर मुख्य रूप से किन मुद्दों पर यह चुनाव लड़े जाएं। कि नगर्पाली का है मुद्दे आब कोई मुद्दा किसी सालग नहीं है और इंटर्ट मुझान है तो हमाने अज 53 की परकिरिया बहुत तेज है औरал कि परकिरिया हैं जो सरकार के चाय अंचाय वे भी पेहले कच्ची कालोनी होती है कच्ची कालोनी में फिर लोग अन्यांतरी पिविकास होता है उसके बाद फिर खंबे खड़े होते धिकारहे उसके बाद फिर सड़कपसीवर बहता है तो यह जिम्मेदारी थे कि महिलाओं को खाली नाम के लिए लड़ाया अलगी समाज जटिल है तो दिरे-दिरे ही चीजे बदलाव आते हैं लेकिन काफी बदलाव है इस समय लोग अपने हक खकुक के लिए कड़े होरे चाहे वो दलीत हों चाहे वो महिलाए हों वो अब आगे की बात करते हैं तो हमें यह यकीन है कि इस बार का जो चुनाव होंगे वो पिछली बार से बहतर काम करेंगे लोग बाग और उसका सही सोप्योग करेंगे चलिए मुझे पीछे से इशारे आ रहे हैं कि आप लोगों को आगे प्रचाहर के ले जाना है तो मैं यह खतम करूंगा बहुत बहुत शुक्री आप सब का और सीसीय के साथ आप सब लोग जुड़े रहें धन्यवाद